नमस्ते, आज हम आपको इस वीडियो में सूट की लंबाई बढ़ाने का तरीका बताएँगे, किस प्रकार से हम सूट की लंबाई बढ़ाएँगे। अगर हम पे कम कपड़ा है लंबाई में तो आप इस तरीके से सूट की लंबाई बढ़ा सकते हो। ये सूट में लाइन है हमारी, ये इस साइड है और जो हम कपड़ा लगाएँगे उसकी लाइन इस साइड जाएगी। ये देखो आप, इस तरह से हमने कपड़ा लिया है, ये तीन इंच, ये देखो तीन इंच कपड़ा है, टू फोल्ड कपड़ा है ये। आप अपने हिसाब से लंबाई बढ़ाने ये ये टू फोल्ड कपड़ा है तो ये हमारा छः इंच कपड़ा है, क्योंकि हमें इसकी लंबाई बढ़ानी है ढाई इंच। आप अपने हिसाब से ले सकते हो, ये इतना हमारा अंदर फोल्ड में चला जाएगा। और आप अपने हिसाब से जितनी आपको दो इंच, तीन इंच, चार इंच जितनी आपको लंबाई बढ़ानी है उतना आप कपड़ा ले सकते हो और चौड़ाई घेरे के हिसाब से लेनी है। और ये डेढ़ इंच कपड़ा ले लिया जिसकी हम बीच में पाइपिंग डालेंगे। ये डेढ़ इंच कपड़ा ले लिया, ऐसी हमारी बॉटम का कपड़ा है। और ये हमने पाइपिंग के लिए कपड़ा डेढ़ इंच ले लिया। और पहले हम आपको पाइपिंग निकाल के दिखाएँगे और फिर आपको एक्स्ट्रा जो कपड़ा लगाना है वो लगा के आपको दिखाएँगे। वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं है, वीडियो को पूरा देखना तभी समझ आएगा। और चैनल को अगर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट करके बताना कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। और कुछ समझ ना आए तो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हो। ये देखो, ये इस तरह से कपड़ा ऊपर रखते हुए ये हमने डबल कपड़ा करके, और ये कपड़ा सीधा है, उरेब में नहीं है। और एक एक पैर का मार्जिन छोड़ते हुए हम ये सिलाई लगाएँगे और इस पट्टी को अच्छे से फिनिशिंग से लगाएँगे। ज़्यादा लूज़ नहीं लगानी ये पट्टी, ना ज़्यादा खींच के लगानी है आपको। और ये देखो, ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा था हमने दोनों साइड से कटिंग कर दिया। और अब हम इसमें पाइपिंग निकालेंगे। पाइपिंग आपको ज़्यादा बारीक नहीं निकालनी। ये देखो, जैसे हम बाजू में पाइपिंग निकालते हैं सेम इसी प्रकार से इसमें यहाँ पे हम पाइपिंग निकालेंगे। ज़्यादा बारीक पाइपिंग निकालोगे तो वो दिखेगी नहीं, थोड़ी सी ठीक सी पाइपिंग निकालनी है। और पीछे की साइड कपड़ा खींचते हुए ये पाइपिंग हम निकालेंगे। बिल्कुल सिंपल तरीका है, पाँच मिनट में आप अपने सूट की लंबाई बढ़ा सकते हो। कई बार हमारे सूट में कपड़ा कम आ जाता है और अब लंबे सूटों का रिवाज है, तो इस तरीके से आप अपनी सूट की लंबाई बढ़ा सकते हो।
और ये हमने पूरे घेरे पे पाइपिंग निकाल ली। और अब हम आपको जो पट्टी लगानी है वो दिखाएँगे किस तरह से हम उसको लगाएँगे। और ये हमने टू फोल्ड कर लिया इस कपड़े को, जो हमने कपड़ा लिया था, जो हमारे सूट के से, सूट के साइड में कपड़ा बचता है उसमें से ही हमने ये कपड़ा लिया है। ये देखो इस तरह से करते हुए देखो अच्छे से इसको जचाते हुए एक एक आधा इंच कपड़ा अंदर की साइड छोड़ते हुए, हमने दिखाया था ये तीन इंच कपड़ा है हमारा, तो ये आधा इंच अंदर गया तो ढाई इंच सूट की हमारी लंबाई बढ़ेगी। और इसको हम पक्का करेंगे। ये देखो आप पाइपिंग की जगह पे कोई भी लेस भी लगा सकते हो। अगर आप पाइपिंग नहीं लगाना चाहते, दो कपड़ों का ऐसे जोड़ लगा के उसके ऊपर आप लेस लगा सकते हो। कोई भी पतली सी जो लेस आती है, या आप गोटा लगा सकते हो इस जोड़ के ऊपर। इस जोड़ को दुबकाने के लिए आप गोटा भी लगा का यूज कर सकते हो। कोई भी पतली वाली लेस भी लगा सकते हो आप, वो भी बहुत अच्छी लगती है लेस पाइपिंग की जगह पे। और ये देखो ये हमारे सूट की लंबाई बढ़ के तैयार है। जितनी हमारे सूट की लंबाई कम थी हमने उतनी ही ये लंबाई बढ़ाई है। और ये दूसरा पल्ला भी हमने इसी प्रकार से तैयार कर लिया। आगे पीछे का दोनों साइड का हमने ढाई ढाई इंच लंबाई बढ़ाई है। और मेरी वीडियो पूरी देखने के लिए आप सबका बहुत धन्यवाद।